In this part we are going to discuss about the Sanger sequencing. जो मैंने बताया उसी को विजुलाइज कराने की कोशिश कर रहा हूं मैं। तो सैंगर सीक्वेंसिंग देखो दो तरीके के हो सकते हैं, जो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस पे बेस्ड हो या कैपिलरी इलेक्ट्रोफोरेसिस पे बेस्ड हो, जैसा मैंने बताया था। अब जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस बेस्ड पहले हम पढ़ रहे थे, तो पहले आपके पास चार अलग-अलग एक्सपेरिमेंट बनाएंगे, उन चारों में आप टेम्पलेट डीएनए को रखेंगे। टेम्पलेट डीएनए के साथ साथ ही जो है आप प्राइमर को भी देंगे हर एक रिएक्शन मिक्सचर में। प्राइमर एक शॉर्ट न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसेस होते हैं जो स्टार्टिंग मटेरियल की तरह काम करते हैं, थ्री प्राइम ओएच को प्रोवाइड कराते हैं। आप हर एक वायल में जो है या हर एक रिएक्शन मिक्सचर में आप प्राइमर ऐड करेंगे इंडिविजुअली। इसके बाद साथ में आप डीएनए पॉलीमरेज भी लेंगे। डीएनए पॉलीमरेज एक DNA dependent DNA polymerase enzyme है, फाइव प्राइम टू थ्री prime polymerization करता है और थ्री प्राइम ओएच या प्राइमर डिपेंडेंट होता है। इसके बाद आप चार डीएनटीपीज लेंगे और चारों के चारों डीएनटीपीज जिनमें थ्री प्राइम ओएच होता है वो सभी वायल्स में आप ऐड करेंगे बारी-बारी से। सभी आपने जो चार के चार आप एक्सपेरिमेंटल मिक्सचर थे उसमें आपने कर दिया, और चारों एक्सपेरिमेंटल मिक्सचर में जो डीडीएनटीपीज को ऐड करोगे, और डीडीएनटीपीज के पास थ्री प्राइम ओएच नहीं होता। याद रखिए डीडीएनटीपीज हर एक वाल में अलग-अलग सेपरेटली होगा, मतलब डीडीएटीपी का एक वाल होगा, डीडीटीटीपी का एक होगा, डीडीजीटीपी का एक होगा और डीडीसीटीपी का एक होगा। मतलब आपने चार अलग-अलग इस तरीके से वाल कर दिए। मैं आपको बता चुका हूं कि नॉर्मल डीएनटीपीज के पास थ्री प्राइम ओएच होता है तो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बनाएगा, लेकिन जो आपके पास डीडीएनटीपीज होते हैं उनके पास थ्री प्राइम ओएच नहीं होता तो वो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को नहीं बनाते, वहां पे फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड नहीं बनता और वो चेन को टर्मिनेट कर देता है। ये आपको मैं बता चुका हूं। अब आपके पास चार सेपरेट रिएक्शन मिक्सचर्स थे, इन सभी को आप एक पर्टिकुलर थर्मल साइक्लर में या जो है थर्मल मशीन में रखेंगे जिसमें टेम्परेचर आप बढ़ाएंगे ताकि डीएनए का डीनेचुरेशन हो सके, और डीएनए जब तक डीनेचर नहीं होगा बाकी का प्रोसेस नहीं होगा। तो जैसे ही आप टेम्परेचर रेज करोगे, टेम्परेचर रेज करोगे तो क्या होगा, यहाँ पे डीएनए जो है वो डीनेचर हो गया, और जब डीएनए डीनेचर होता है तो what will happen, अब प्राइमर एनील हुआ, और प्राइमर एनील होने के बाद डीएनए पॉलीमरेज जो है वो एक्सटेंड करेगा। इंटरेस्टिंग पॉइंट यह है कि देखो एक्सटेंड करते करते चांसेस ये है कि अगर यहाँ पे जैसे आपके पास D A, D D A T P का वायल है तो उसमें डी डी ए टी पी आएगा तो चेन वहीं पे टर्मिनेट हो जाएगा, तो आपको एक इतना बड़ा फ्रेगमेंट मिला। ये पॉसिबिलिटी है कि डी डी ए टी पी इस वाले टी के पास भी इनकॉर्पोरेट हो सकता है, यहाँ वाले टी के साथ भी हो सकता है, यहाँ पे भी इनकॉर्पोरेट होगा, तो यहाँ पे इनकॉर्पोरेट होगा तो यहीं तक चेन जो है वो एक्सटेंड रहेगा, तो एक फ्रेगमेंट आपको यहाँ तक मिलेगा। ठीक है, हो सकता है कि ये इस वाले टी के बजाय यहाँ तक D D A T P incorporate हो तो यहीं तक फ्रेगमेंट आपको मिलेगा, एक्सटेंड करते करते यहाँ जाएगा और वहीं फ्रेगमेंट मिलेगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि जितने आप थायमिन है उस बेसिस पे आपके जो है फ्रेगमेंट्स अलग-अलग नजर आएंगे, और एक तो टोटल भी हो सकता है, हालांकि वैसे ही हर एक वाइल्स में जो है वो अलग-अलग फ्रेगमेंट्स नजर आएंगे, कुछ-कुछ बेस पेयर्स के जो मैं आपको समझा चुका हूँ। डीडीएटीपी में कुछ जो है फ्रेगमेंट्स होंगे, वैसे ही डीडीटीटीपी में कुछ फ्रेगमेंट्स होंगे, वैसे ही डीडीजीटीपी में कुछ फ्रेगमेंट्स होंगे, वैसे ही डीडीसीटीपी में कुछ फ्रेगमेंट्स होंगे। इस तरीके से आप कुछ फ्रेगमेंट्स को जो है वो ऑब्जर्व कर पाओगे। ठीक है, तो ये सारे केसेस आपको देखने को मिलेंगे। एंड आफ्टर दैट इसी तरीके से जो है डिफरेंट डिफरेंट साइज के फ्रेगमेंट्स या बेसेस जो है वो आपको नजर आएंगे। अब इन्हें करना क्या है, अलग-अलग सैंपल को लेना है और फिर आप पेज पे रन करना है। तो देखो यहाँ पे आपके पास क्या हुआ कि आपके पास अब जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस करना है। इसमें आपने पेज यानी पॉलीएक्रिलामाइड जेल बना रखा है, हर एक वॉयल से उठाना है और हर एक जो है यहाँ पे वेल्स में अपने सैंपल को लोड कर देना है। लोड करने के बाद आप अपने इलेक्ट्रोफोरेसिस चैम्बर को एक पावर सप्लाई से कनेक्ट करेंगे और कनेक्ट करने के बाद जो है पावर सप्लाई को ऑन करेंगे। तो जैसे पावर सप्लाई ऑन करेंगे, आपको पता है कि डीएनए के पास एक नेगेटिवली बैकबोन होता है, नेगेटिवली चार्ज बैकबोन, जिसकी वजह से जो डीएनए होते हैं वो नेगेटिवली चार्ज्ड एनो, नेगेटिवली चार्ज जो एनोड होते हैं उससे पॉजिटिवली चार्ज कैथोड की तरफ जो है, नेगेटिवली चार्ज जो कैथोड होते हैं उससे जो है आपके एनोड की तरफ मूव करने की कोशिश करते हैं। एनायंस जो है वो एनोड की तरफ मूव करते हैं और एनोड जो होते हैं पॉजिटिवली चार्ज होते हैं। तो देखो यहाँ से वो एनोड की तरफ मूव कर रहा है, कैथोड टू एनोड। तो डीएनए इस तरीके से मूव करते हैं। और इलेक्ट्रोफोरेसिस में मैंने ये बता चुका हूँ कि आपका जो सेपरेशन होता है उसमें साइज का भी बड़ा रोल होता है। जो छोटे साइज के फ्रेगमेंट्स होते हैं वो छोटे साइज के फ्रेगमेंट्स फास्टर मूव करेंगे और बड़े साइज के जो स्लोअर मूव करेंगे। तो इस तरीके से जो सेपरेशन आपके इस जेल में नजर आएगा। अब आपने बैंड्स को सेपरेट करते हुए ऐसे एक दो घंटे छोड़ेंगे, वो रन हो जाएगा प्रॉपरली। रन होने के बाद जो है आप अब डीएनए को विजुलाइज करेंगे। देखो विजुलाइज करने के लिए बहुत सारे जो है आपके पास मटेरियल्स हैं, लेकिन इससे पहले आप क्या करिए, या तो अपने प्राइमर को आप लेबल्ड कर दीजिए, या तो आप अपने जो डी ए टी पीज या न्यूक्लियोटाइड को ऐड करें उसे लेबल्ड कर दीजिए। और लेबलिंग करने के लिए आप रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस का यूज कर सकते हैं, जो अल्फा फॉस्फेट पे जो है लेबलिंग कर सकते हैं। अल्टीमेटली चाहे आप प्राइमर को लेबल करिए, चाहे आप अपने डी ए टी पीज को लेबल करिए, आपने अपने डीएनए को लेबल कर रखा है सो that कि आप उसे विजुलाइज कर पाए। कहां पे? ऑटो रेडियोग्राफी मशीन में। ऑटो रेडियोग्राफी मशीन में क्या किया जाता है, एक एक्सरे फिल्म होती है, एक्सरे फिल्म को जो है जेल के ऊपर रखा जाता है एक चैम्बर में और इसे जो है ओवरनाइट एक्सपोज करके ऐसे छोड़ दिया जाता है सो that कि आपका जो बैंड्स है ना वो जेल से एक्सरे फिल्म में ट्रांसफर हो जाए। और इस एक्सरे फिल्म को जब एक्सरे जो है इस तरीके के लाइट में रखा जाता है तो यहाँ पे जो बैंड्स होते हैं वो आपके विजुलाइज हो जाते हैं। तो ऑटो रेडियोग्राम के थ्रू आप इस बैंड्स को विजुलाइज कर सकते हैं। अब विजुलाइज करने के बाद जो आपके सीक्वेंसेस होते हैं, क्योंकि आपको पता है कि ये लास्ट बेसिस जो है वो आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। इस तरीके के फ्रैगमेंट जो है बड़े वाले फ्रैगमेंट्स ऊपर की तरफ होंगे और नीचे वाले छोटे होंगे। तो यहाँ पे ये जो लास्ट वाला फ्रैगमेंट है ना, लास्ट वाला जो कह सकते हैं कि सीक्वेंस है, यही आपका सीक्वेंस रिप्रेजेंट करता है। तो इस तरीके से आपके पास एक सीक्वेंस आ जाता है। यही सीक्वेंस, एक सीक्वेंस आ गया, इसका कॉम्प्लीमेंट्री निकाल लेंगे तो आपके पास दूसरा आ गया। तो आपके पास ये रहा दैट इज सेंगर सीक्वेंसिंग का जेल मेथड, यानी जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस या पेज बेस्ड मेथड। अब इसके बाद आता है सेंगर सीक्वेंसिंग का आपके पास capillary electrophoresis method. In the capillary electrophoresis method आपको चार रिएक्शन मिक्सचर की जरूरत नहीं है, एक रिएक्शन मिक्सचर से काम पड़ेगा। उसमें टेम्पलेट दिया, पॉलीमरेज दिया और उसमें जो है आपने क्या किया, दैट इज प्राइमर दे दिया। इसी तरीके से एक ही से काम चलेगा। क्यों? क्योंकि इसमें जो है आप चार फ्लोरेसेंटली लेबल्ड डीडीएनटीपीज को यूज करने वाले हैं। तो देखो डीएनटीपीज को आपने रखा, अब यहाँ पे आप यूज करेंगे डीडीएनटीपीज को। डीडीएनटीपीज प्रीवियसली जब जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस था तो वो लेबल्ड नहीं था, लेकिन यहाँ पे डीडीएनटीपीज कैपिलरी इलेक्ट्रोफोरेसिस में लेबल्ड होता है वो भी डिफरेंट कलर के फ्लोरेसेंटली लेबल्ड होते हैं। उसका यूज मैंने आपको बताया था कि क्या होगा, अभी फिर से डिस्कस करेंगे। देखो हम ये डिस्कस कर चुके कि नॉर्मल डी जो एनटीपीज होंगे वो फॉस्फोडाइस्टर बनाएंगे और जो डीडी एनटीपीज होंगे वो नहीं बनाएंगे, ये हम अभी डिस्कस कर चुके हैं। अब सवाल क्या आएगा कि जब एक ही रिएक्शन मिक्सचर में मैं सारे के सारे चारों बेसिकली डीडी एनटीपीज को लेबल किया हूं, तो each of the four DD NTPs chain terminating nucleotides labelled with the fluorescent dyes and each emits the different wavelength. देखो जैसे ए अलग वेवलेंथ कर रहा है, टी अलग वेवलेंथ कर रहा है, सी अलग करेगा और जी जो है वो अलग करेगा। तो ये जैसे विबग्योर वाली कहानी, तो ब्लू, फिर उसके बाद येलो, ग्रीन एंड रेड वाली कहानी, तो ब्लू का वेवलेंथ अलग होगा तो उसका उस हिसाब से सभी का कलर भी अलग आएगा। तो जब जैसे जैसे न्यूक्लियोटाइड ऐड होंगे वैसे वैसे कहानी बनेगी। लेकिन सवाल यह है कि इसको हम जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस पे नहीं कर सकते, इसीलिए हमें कैपिलरी चाहिए। कैपिलरी क्या काम करता है समझने की कोशिश करना। उससे पहले वही कहानी, डिनेचुरेशन होगा, डिनेचुरेशन के बाद क्या होगा, प्राइमर एनील करेगा, और प्राइमर एनील के बाद क्या होगा, एक्सटेंशन होगा, और एक्सटेंशन के दौरान टर्मिनेशन भी होगा। क्यों? क्योंकि अब देखो यहाँ पे जब चीजें जाएंगी तो आपके पास कुछ न्यूक्लियोटाइड ऐड होंगे और कुछ D, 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 D N T Ps भी ऐड होंगे। जो डी डी एन टी पी जहां पे ऐड होगा उसी हिसाब से फ्लोरेसेंस होगा। ए वाले का जो फ्लोरेसेंस था वो अपना वेवलेंथ फ्लोरेसेंस करेगा, जो जी वाला होगा वो जी वाला करेगा, सी वाला होगा सी वाला करेगा। तो ऐसे ही मल्टीपल जो फ्लोरेसेंट कह सकते हैं, लास्ट जो न्यूक्लियोटाइड होगा या जो डी डी एन टी पीज होगा, क्योंकि जो लास्ट वाला होगा वो अपना फ्लोरेसेंस करेगा, ए होगा तो ए वाला, जी होगा तो जी वाला, सी होगा तो सी वाला, टी होगा तो टी वाला। तो मल्टीपल इसी तरीके से फ्रैगमेंट्स आपको जनरेट हो गए एक ही रिएक्शन ट्यूब में, एक ही रिएक्शन मिक्सचर में, क्योंकि आप एक ही रिएक्शन मिक्सचर में सारे डी डी एन टी पीज को ऐड कर रखे, तो लॉट्स ऑफ द फ्रैगमेंट जो है यहाँ पे जनरेट होंगे डिपेंडिंग अपॉन द कि कौन सी प्रोबेबिलिटी किस फ्रैगमेंट पे कौन सा इंक्लूड हो रहा है। अगेन वही प्रोबेबिलिटी का खेल जो है आपका यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से there is lots of fragment जो है वो आपके जनरेट हो जाएंगे। अब ये फ्रैगमेंट जनरेट हो जाने के बाद इन्हें आपको रन करना है नॉट ऑन द पेज, अब इन्हें रन करना है कैपिलरी में। कैपिलरी इलेक्ट्रोफोरेसिस सिंपल ही है, लेकिन यहाँ पे बस एक कैपिलरी, एक ट्यूब का यूज किया जाता है। तो जरा ध्यान दो, इस रिएक्शन मिक्सचर को आपने क्या कर लिया, एक कैपिलरी इलेक्ट्रोफोरेसिस चैम्बर में रखा। कैपिलरी इलेक्ट्रोफोरेसिस चैम्बर में एक तरफ आपके पास इनलेट बफर होता है जिसमें आप सैंपल को लोड करते हैं, एक तरफ आउटलेट बफर होता है, और इसके बीच में देखो ये कैपिलरी है और इस कैपिलरी में जेल भरा होता है, ठीक है, और आपका डीएनए यहां से इस जेल के थ्रू रन करता है। अगेन यही देखो, ये आपके पास पॉजिटिवली, यानी ये आपके पास क्या है, केटायन, यानी कैथोड है, और इधर की तरफ क्या एनोड है। तो एनायन इस इनलेट बफर से, यानी नेगेटिवली चार्ज डीएनए यहां से यहां मूव करेगा। देखो जरा समझने की कोशिश करो, तो इनलेट बफर से आउटलेट बफर में इसे मूव करना है। ये कैपिलरी को अगर मैं स्ट्रेट समझाने की कोशिश करूं तो नेगेटिवली चार्ज कैथोड से पॉजिटिवली चार्ज एनोड की तरफ मूव करेगा। क्यों? क्योंकि on the basis of negatively charge DNA. और अगेन ये देखो यहां से यहां तक मूव करेगा। हालांकि ये कैपिलरी ऐसे होता है, लेकिन समझाने के तौर पे आपको इस तरीके से हॉरिजॉन्टल समझाया जा रहा है।
जैसे वो जेल में मूव कर रहा था डीएनए, वैसे यहाँ पे भी तो कहानी वही होगी। जो छोटे साइज का डीएनए होगा वो फास्टर मूव करेगा और जो बड़े साइज का डीएनए होगा वो स्लोअर मूव करेगा। एग्जैक्टली सेम सेंस यहाँ भी बनेगा। तो जो छोटे साइज के जो कैपिलरी से जब मूवमेंट होगा तो जो छोटे साइज का डीएनए वो फास्टर मूव करेगा। अब जब जो डीएनए आ रहा है, देखो जो छोटा साइज होगा, लेजर यहाँ से दिया, जैसे लेजर से एक्टिवेट होगा वो अपने स्पेसिफिक फ्लोरेसेंस दिया। जैसे देखो ये वाला आपने टी दिया था, टी था तो टी हुआ। अब देखो जो फ्लोरेसेंस आया सी वाला था तो सी पता चल जाएगा। इसी तरीके से जो है लेजर के थ्रू डिटेक्ट होता रहेगा। जैसे जैसे मूवमेंट होता रहेगा फ्रेगमेंट का, डिस्प्ले पे जो है आपके सिग्नल्स आते रहेंगे कि ए है कि टी है, जो है ए, सी, टी, इस तरीके से सिग्नल्स अपीयर होते चले जाएंगे। And on the basis of signal सीधे जो है रियल टाइम में जैसे जैसे सीक्वेंसिंग होती जा रही है, मूवमेंट होता जा रहा है, आपको सीक्वेंस मिल जाएगा। और सीक्वेंस मिल जाएगा तो एक सीक्वेंस के बाद दूसरा आप निकाल सकते हैं। This is your Sanger sequencing for your, कह सकते हैं कि जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के बेस पे भी है और कैपिलरी ऑटोमेटेड भी था और आपके पास जो है मैनुअल मेथड में भी था। ये पार्ट क्लियर है?